Hello students, welcome to Shiv Shankar GK GS. Shiv Shankar GK GS में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था पैरामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए जीके का समान ज्ञान का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन PM और PMM एग्जाम 2022 दोनों के लिए वीवीआई क्वेश्चन वीडियो पूरा देखना और एक एक क्वेश्चन अच्छे से समझना है। पहला नंबर क्वेश्चन कहता है कि दिल्ली के किस सुल्तान को लाल बख्श कहा जाता है? ऑप्शन ए में दिया अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी में दिया है फिरोज शाह तुगलक, ऑप्शन सी में दिया है रजिया सुल्तान और ऑप्शन डी में दिया है कुतुबुद्दीन ऐबक। तो दिल्ली के किस सुल्तान को लाल बख्श कहा जाता है? तो वो कहा जाता है आपका कुतुबुद्दीन ऐबक को। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है इंडिका के लेखक कौन है? ऑप्शन ए में दिया है कौटिल्य, ऑप्शन बी में दिया है मेगास्थनीज, ऑप्शन सी में दिया अल बरूनी और ऑप्शन डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो इंडिका के जो लेखक कहा जाता है वह कहा जाता है आपका कौटिल्य को। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है अल बरूनी किसके साथ भारत आया? ऑप्शन ए महमूद गजनी और ऑप्शन बी मोहम्मद गोरी और ऑप्शन सी तैमूर और ऑप्शन डी मोहम्मद बिन कासिम। तो अल बरूनी जो आया था भारत वह महमूद गजनी के साथ भारत आया था। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? Option A Iti Singh, option B Fahien और ऑप्शन सी हवेन सॉन्ग और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो गुप्त काल में जो चीनी यात्री भारत आया था वह आया था फाह्यान। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है रूस में भारत विद्या का जनक किसे कहा जाता है? Option A Niccolo Conti, option B G S Lebedev, option C Karl Marx और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो रूस में भारत विद्या का जनक जिसे कहा जाता है वह कहा जाता है आपका जी एस लेबेदेव को कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? ऑप्शन ए में दिया है अरबी में, ऑप्शन बी दिया है फारसी में, ऑप्शन सी दिया है उर्दू में और ऑप्शन डी दिया अंग्रेजी में। तो इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का जो विवरण लिखा था वो वह अरबी भाषा में लिखा था। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है अल बरूनी किस भाषा का जानकार नहीं था? ऑप्शन ए यूनानी भाषा, ऑप्शन बी हिब्रू भाषा और ऑप्शन सी सीरियाई भाषा और ऑप्शन डी संस्कृत भाषा। तो अल बरूनी जो था वो वह यूनानी भाषा का जानकार नहीं था। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए।
उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है अल बरूनी भारत की शताब्दी में आया था? ऑप्शन ए ग्यारहवीं, ऑप्शन बी दसवीं और ऑप्शन सी चौदहवीं और ऑप्शन डी सत्रहवीं। तो अल बरूनी जो भारत आया था वह ग्यारहवीं शताब्दी में आया था। Right answer option number A. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है इबन बतूता किस देश का निवासी था? ऑप्शन ए पुर्तगाल, option B Morocco, option C मिस्र और ऑप्शन डी फ्रांस। तो देखिए इबन बतूता जो था वो, वो इबन बतूता मोरक्को का निवासी था। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है किस विदेशी यात्री ने पुराणों का अध्ययन किया? Option A Al Biruni, option B Bernier, option C Ibn Battuta और ऑप्शन डी टैवर्नियर। तो कहता है कि किस विदेशी यात्री ने पुराणों का अध्ययन किया? पुराणों का जो अध्ययन किया था वो अल बरूनी ने किया था। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है भारत में सती प्रथा का आंखों देखा हाल किसने प्रस्तुत किया? Option A Ibn Battuta, option B Marco Polo और ऑप्शन सी अल बरूनी और ऑप्शन डी टैवर्नियर। तो भारत में जो सती प्रथा का आंखों देखा हाल जो प्रस्तुत किया है वह किया है इबन बतूता ने। Right answer option number A. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है इबन बतूता किस सुल्तान के शासन काल में भारत आया? Option A Muhammad bin Tughlaq, option B Balban और ऑप्शन सी रजिया सुल्तान और ऑप्शन डी सिकंदर लोदी। तो देखिए इबन बतूता जो भारत आया था वह आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत में आया था। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन कहता है कि इबन बतूता ने भारत की यात्रा किस शताब्दी में की थी? ऑप्शन ए ग्यारहवीं शताब्दी, ऑप्शन बी बारहवीं शताब्दी और ऑप्शन सी तेरहवीं शताब्दी और ऑप्शन डी चौदहवीं शताब्दी। तो इबन बतूता जो भारत आया था वह चौदहवीं शताब्दी में आया था। राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि किताब उर रेहला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? ऑप्शन ए में दिया है Al Biruni, option B Abdul Razzaq और ऑप्शन सी इबन बतूता और ऑप्शन डी बर्नियर। तो किताब उर रेहला में जो यात्रा वृत्तांत मिलता है वो वह इबन बतूता का मिलता है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि रेहला नामक पुस्तक किसकी रचना है? ऑप्शन ए अल बरूनी और ऑप्शन बी अब्दुल रज्जाक और ऑप्शन सी इबन बतूता और ऑप्शन डी शंकराचार्य। तो रेहला नामक जो पुस्तक रचना है वो वह है इबन बतूता का। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी।
उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? Option A Firoz Khilji, option B Alauddin Khilji और ऑप्शन सी खुसरो खां और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, खिलजी वंश का जो संस्थापक थे वो थे आपका फिरोज खिलजी संस्थापक थे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि सुल्तानों में घोड़ों को दागने की प्रथा की शुरुआत किसने की? ऑप्शन ए में दिया है बलबन और ऑप्शन बी में दिया है अलाउद्दीन खिलजी और ऑप्शन सी में दिया है फिरोज शाह तुगलक और ऑप्शन डी में दिया है सिकंदर लोदी। तो कहता है कि सुल्तानों में घोड़ों को दागने की प्रथा जो शुरुआत की थी वो वह अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान कौन था? Option A Muhammad bin Tughlaq, option B Bahlol Lodi और ऑप्शन सी सिकंदर लोदी और ऑप्शन डी इब्राहिम लोदी। तो दिल्ली सल्तनत का जो अंतिम सुल्तान था वह था इब्राहिम लोदी, अंतिम सुल्तान था। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासक कौन थी? Option A Chand Bibi, option B Noorjahan और ऑप्शन सी रजिया सुल्तान और ऑप्शन डी मुमताज महल। तो देखिए, दिल्ली सल्तनत की जो पहली और अंतिम महिला शासक थी वो थी आपका रजिया सुल्तान। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री भारत आया? ऑप्शन ए में दिया अब्दुल रज्जाक, ऑप्शन बी में दिया अल बरूनी, ऑप्शन सी में दिया है बर्नियर और ऑप्शन डी में दिया इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन है कि हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री भारत आया? तो वो आया था, इन तीनों में से कोई नहीं आया था। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी। तो स्टूडेंट्स, ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।